बोलो जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय, सांचे दरबार की जय। आज हम श्री श्री 108 स्वामी श्री अद्वैत आनंद जी महाराज के एक और प्रवचन पर ध्यान देंगे। संसार एक वृक्ष की न्यायी है जिसकी डालें लोक लोकांतर तक फैली हुई हैं। इसका सर्वोत्तम फल मनुष्य शरीर है, इसलिए इसे दुर्लभ एवं अति उत्तम माना गया है। मनुष्य जन्म को पाकर जब तक मनुष्य अपने आत्म स्वरूप को नहीं पहचानता तब तक यह अधूरा है। इस जन्म में भी यदि यह अन्य योनियों अर्थात पशुओं जैसा काम करे और समझे कि मैं श्रेष्ठ हूँ तो ये उसकी भूल है। ये काम तो उसने सामान्य बुद्धि से ही किया, क्योंकि परमात्मा ने मनुष्य को दो प्रकार की बुद्धि प्रदान की है, सामान्य बुद्धि और प्रधान बुद्धि। सामान्य बुद्धि वह है जिससे विवेक अविवेक की क्षमता ना हो। सामान्य बुद्धि वह वो है जिसमें विवेक और अविवेक की क्षमता ना हो। जिस प्रकार अन्य योनियाँ पेट पालन में लगी हुई हैं, उसी प्रकार केवल शारीरिक सुख सुख सुखों को जीवन का ध्येय समझना ये सामान्य बुद्धि है। प्रधान बुद्धि है संत सत्पुरुषों की संगति से जिसमें सत असत की विवेक की क्षमता आ गई और उसने सत कार्य अर्थात आत्मोन्नति के मार्ग की ओर कदम बढ़ाने आरंभ किए हैं, वह प्रधान बुद्धि कहलाती है। यदि मनुष्य ने केवल सामान्य बुद्धि से काम लिया तो मानो रूप और नाम से वह मनुष्य अवश्य बन गया, परंतु पक्षु और पशुओं आदि योनियों से उसका दर्जा शेष नहीं। संतों के विचार हैं, निद्रा भोजन भोग भय ये पशु पुरुष समान, नरन ज्ञान निज अधिकता ज्ञान बिना पशु जान। अर्थात नींद करना, खाना पीना, विषय भोग तथा भय, ये सब पशु और पुरुष में एक समान है। केवल ज्ञान पूर्वक जीवन व्यतीत करना ही मनुष्य की विशेषता है। यदि वह विवेक से काम न ले तो उसमें और पशु में कोई भेद नहीं। अन्य योनियों को तो प्रधान बुद्धि प्राप्त ही नहीं हुई है, ये तो केवल मनुष्य को ही मिली है। फिर भी यदि मनुष्य सामान्य बुद्धि से काम लेता जाए, सत्पुरुषों की संगति से वंचित होकर आत्मिक उन्नति की ओर पग ना बढ़ाए, तो उसमें मनुष्य जन्म रूपी फल का दुरुपयोग किया।
उसने अमूल्य मानव हीरे को खो दिया। जब एक बार मानव जन्म हाथ से निकल गया तो चौरासी की यंत्रणाओं के अतिरिक्त कुछ ना मिलेगा, फिर चाहे कोई सिर धुन धुन कर पछताए। अतएव इस मानव रूपी हीरे को पाकर प्रधान बुद्धि द्वारा इस जन्म की पहचान कीमत पहचाननी है और आत्मिक उन्नति करते हुए इस मनुष्य जन्म का लाभ उठाना है।